प्यार भरा सभी को नमस्ते, मैं हूं शालिनी, आप सभी की दोस्त। आप सभी लोगों का बहुत प्यार मुझे अपने इस चैनल के माध्यम से मिल रहा है। आप सबको पता है कि मैंने पेड मेंबरशिप अपने चैनल पे शुरू की है, जिसमें एक अलग लोटस फैमिली बनी हुई है। काफी सारे लोग लोटस फैमिली का अब तक हिस्सा बन चुके हैं, जिसमें मैं आपके कमेंट्स को प्रायोरिटी के साथ रिप्लाई करती हूँ। ये चैनल की ही मेंबरशिप है, एक अलग सा परिवार बना हुआ है चैनल पे। आपके कमेंट्स को मैं प्रायोरिटी के साथ रिप्लाई करती हूँ, साथ में मैं कुछ स्पेशल टिप्स और वीडियोस भी जब मुझे लगता है जरूरी है तो मैं डालती हूँ, जो ग्रुप के मेंबर्स फॉलो कर रहे होते हैं। तो आप में से और लोग भी अगर ज्वाइन करना चाहें तो आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है, आप लोग वहां पर क्लिक करके उस पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं आज के वीडियो में। आज का वीडियो है प्यूरिफिकेशन के लिए, आज का वीडियो है क्लेंजिंग के लिए। यानी मैं आपको एक रिचुअल बताने जा रही हूं, सॉल्ट और वाटर की रिचुअल, जो आपके लाइफ के ब्लॉकेजेस को पूरी तरह से रिमूव कर देगी। आपने क्या करना है, सिंपल सॉल्ट ले लेना है, परेशान होना नहीं है। सी सॉल्ट, रॉक सॉल्ट ऐसे वर्ड जब बोल देते हैं तो आप लोग घबरा जाते हैं। एक्चुअली घबराने की कोई बात नहीं है, सादा नमक भी आप यूज कर सकते हैं, नहीं तो सेंधा नमक तो सब जगह मिलता ही है। ठीक है, सेंधा नमक सब जगह मिलता है, ज्यादातर लोग खाने में भी इस्तेमाल करने लगे, मैं खुद भी इस्तेमाल करती हूँ, तो आप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सेंधा नमक सब जगह मिलता है, तो किसी भी दुकान से आपको ले लेना है सेंधा नमक। सेंधा नमक से करेंगे और ज्यादा पावरफुल होता है। सादा नमक भी यूज कर सकते हैं, पर थोड़ा सा आप लोग कष्ट उठा लीजिए, थोड़ा सा सेंधा नमक जाकर ले आइए मार्केट से। सेंधा नमक थोड़ा सा आपने ले लिया, सिंपल ले लेना है पानी, पानी, और आपको कुछ नहीं करना इस रिचुअल में, बस ये दो चीज है जिनसे हम ये रिचुअल करेंगे। ये रिचुअल क्यों करने जा रहे हैं? अपनी लाइफ के ब्लॉकेजेस को हटाने। आपकी लाइफ में जो ब्लॉकेजेस हैं, निगेटिविटी है, आपकी aura में जो गंदगी है, जो चीज हर्डल्स बनाई हुई है आपकी लाइफ में, उनको रिमूव करने की। सॉल्ट क्या है? सिंबल है प्यूरिफिकेशन का, सिंबल है प्रोटेक्शन का। तो सॉल्ट और वाटर की ये जो रिचुअल है, बड़ी ही पावरफुल रिचुअल है। आपको इसमें कुछ खास करना नहीं है, लेकिन बहुत अच्छे मैजिकल आपको इससे रिजल्ट्स मिलेंगे। क्या करना है आपको? सिंपल एक कोई भी वाटर बॉटल ले लेनी है। इस तरह से कोई भी वाटर बॉटल जो आपके घर में हो वो आपको ले लेनी है। ट्रांसपेरेंट हो ये भी बिल्कुल जरूरी नहीं है, ठीक है, घबराए नहीं। ट्रांसपेरेंट नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, एक सिंपल बॉटल ले लें, प्लास्टिक ले लें, ग्लास की ले लें, जैसी मिल जाए आप ले लें बॉटल। बॉटल लेने के बाद आपने लेना है सॉल्ट। आपने सॉल्ट ले लिया, मैंने आपको सेंधा नमक बताया है, आप सेंधा नमक से ही ये रिचुअल करेंगे। ये वाला जो मैंने पानी बनाया है इसमें मैंने ऑलरेडी सॉल्ट डाला हुआ है। आपको क्या करना है, एक कागज में लेकर अपना नाम लिख लेना है। अपना नाम आपके ऊपर, आप कौन हैं, मैं कौन हूं, मैं शालिनी। मेरी इस पर्सनैलिटी को आप शालिनी नाम से जानते हैं, तो यानी मेरा नाम अगर क्लीन होगा तो मेरी पर्सनैलिटी क्लीन हो जाएगी। तो आपने क्या करना है, एक सिंपल पेपर ले लें, पेपर पे लिख दे अपना पूरा नाम विद सरनेम। जैसे मेरा नाम है shalini varma, मैंने पूरा नाम इस पे लिखा है shalini varma। इसी तरीके से आप भी लिख लेंगे, अपना पूरा नाम लिखिए। पूरा नाम लिखने के बाद अपना इंटेंशन भी लिख दीजिए। अगर आपको लगता है मेरी लाइफ में मनी के ब्लॉकेजेस बहुत ज्यादा हैं, तो आपने नीचे लिख दिया please remove money blockage, blockages, money blocks. या फिर आप कोई कुछ और आपका इंटेंशन, आप अपने रिलेशनशिप को अच्छा करना चाहते हैं, आप कोई जॉब पाना चाहते हैं, आप एग्जाम में सक्सेस चाहते हैं, जो आपका इंटेंशन है आपने यहां पर लिख दिया, नीचे इसके लिख दिया। अब पानी, सिंपल वाटर है ये, और कोई निराली चीज इसमें नहीं है, केवल पानी और नमक है। इसमें मैंने नमक डाला हुआ भी है। आप क्या करेंगे, ये वाला जो सेंधा नमक है, ये सेंधा नमक आप जितना डालना चाहें उतना डाल लीजिए, कम से कम दो चार छह चम्मच डालिए, अच्छा खासी क्वांटिटी डाल दीजिए आप, ठीक है। अब डालने के बाद आप क्या करेंगे, आपने जो अपना इंटेंशन लिखा है ये सोचकर कि हे ईश्वर, मैं आपकी संतान हूं, आप ही मेरे सोर्स हैं, मेरी ऊर्जा के आप ही सोर्स हैं, मेरी लाइफ के सारे ब्लॉकेजेस, मनी, मनी के लिए जितने भी ब्लॉकेजेस मेरी लाइफ में आ रहे हैं सब आप रिमूव कर दो, सारे ब्लॉकेजेस आप हटा दो, ठीक है। इस प्रेयर को, एक छोटी सी प्रेयर अपने वर्ड्स में बनाएं, रटी हुई मेरे वर्ड्स की प्रेयर को इस्तेमाल ना करें, अपनी प्रेयर खुद बना लें। आपको गॉड से, अपनी शक्ति से कम्युनिकेट किन वर्ड्स में आप करना चाहते हैं उन वर्ड्स में करिए। इसका ऐसा बिल्कुल मतलब नहीं है कि इस प्रेयर को बोलेंगे तभी ये रिचुअल काम करेगा, ऐसा जरा सा भी नहीं है। तो आपको क्या करना है, अपने वर्ड्स में बोलिए, हे प्रभु आप ही मेरी ऊर्जा का स्रोत है, प्लीज मेरे सारे मनी के ब्लॉकेजेस हटा दीजिए, मेरी लाइफ को खुशहाल बना दें आप। ऐसे करके आपने प्रेयर बोली, सेवन टाइम्स अपनी प्रेयर कम से कम बोलिए। प्रेयर बोलने के बाद या तो इसको आप रोल कर लें और या फिर आप इसको ऐसे करके रैप कर लें। ऐसे आपने रैप कर लिया। रैप करने के बाद आप क्या करेंगे, ये जो नमक और पानी का ये जो घोल है इसमें काफी नमक डाल लीजिएगा, अच्छा खासा, एक दो चम्मच नहीं, कम से कम आठ दस चम्मच नमक डालिएगा। अब आप डाल देंगे इस पानी में ऐसे, ये गई आपकी स्लिप पानी में, और ये आपने कर दिया बंद, ढक्कन बंद। अब क्या होगा, सॉल्ट अपना प्यूरिफिकेशन का काम करेगा, प्रोटेक्शन का काम करेगा। अब इसको हाथ में इसको शेक कर दें अच्छे से।
अब इसको हाथ में लेकर वही प्रेयर बोलिए जो मैंने अभी आपको बोली है, उसी तरह से ईश्वर से प्रे करिए कि गॉड आप ही मेरे ऊर्जा के स्रोत हैं, आप मेरी लाइफ से सारी निगेटिविटी हटा के मेरी लाइफ को खुशहाल बना दो, मैं रेडी हूं आपकी ब्लेसिंग्स को रिसीव करने के लिए। ऐसी प्रेयर सेवन टाइम्स कम से कम बोलिए। पानी के अंदर अपना नाम लिखा हुआ ये कागज डाल के अब बॉटल को अच्छे से बंद करके आपने रख देनी है कहीं पर भी। कम से कम सेवन डेज इसको रखा रहने दीजिए। सेवन डेज आपको टच नहीं करना है, ना इस पे ज्यादा सोचना है ना टच करना है। एक जगह जाकर आपने कहीं भी इसको रख दिया, मगर प्रेयर डेली करिए, डेली प्रेयर करिए कि जितनी भी निगेटिविटी है अब वो आप हटा दें, ईश्वर पूरी निगेटिविटी आप हटा दें और मुझे अपनी ब्लेसिंग्स दें। रोज प्रे करिए, कम से कम एक बार तो रोज प्रे करिए सेवन डेज तक। सेवन डेज इसको रखा रहने दीजिए। सेवन डेज के बाद आप क्या करेंगे, आप ये मानते हुए कि जितनी भी निगेटिविटी मेरे नाम से मुझसे जुड़ी हुई थी, जिससे पैसा मेरे पास फ्लो नहीं हो रहा था, वो सारी निगेटिविटी अब दूर हो गई है। सॉल्ट है ना इसमें, सारी निगेटिविटी दूर हो गई है। अब मैं हो गई हूँ प्यूरिफाई। ये जो पानी है, इस पानी को आपको फ्लश कर देना है क्योंकि इसमें निगेटिविटी है, इसको अपने ऊपर भी नहीं गिरने देना है, ठीक है। पानी को पूरी तरह से फ्लश कर दें, खाली कर दें। कागज जो बचेगा, कागज तो वैसे भी डिसॉल्व हो जाएगा, फिर भी जो कागज बचे तो आप किसी पौधे में इसको डाल सकते हैं, आप मिट्टी में भी इसको दबा सकते हैं, ठीक है। और फिर ये इंटेंशन रखना है मन में कि थैंक यू गॉड, मुझे क्लीन और प्यूरिफाई करने के लिए और अपनी ब्लेसिंग्स देने के लिए thank you, thank you, thank you. सा, सात दिन कम से कम इस RITUALS को कर दीजिए। देखिए आपका कितना प्यूरिफिकेशन, आप खुद को ही एकदम क्लीन महसूस करेंगे, निगेटिविटी आपको रिलीज हुई महसूस होगी। ये अपनी aura को, अपनी लाइफ को क्लीन करने का एक बहुत ही पावरफुल मेथड है। इसको यूज करके देखिए कैसा रिजल्ट आता है, कमेंट्स में जरूर मुझे बताइएगा। aura को अगर आप क्लीन करना चाहते हैं तो मेरा aura क्लीनर ऑयल भी है, आप सब लोग जानते हैं, मैं उसका भी लिंक आपको दे दूंगी। मेरे नंबर पे व्हाट्सएप करके आप aura cleaner oil regular use के लिए भी ले सकते हैं, ताकि हर तरह की निगेटिविटी से आप बचे हुए रहें। तो मैं हूं शालिनी, अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। प्यार भरा नमस्ते।